Friends, welcome to my show Maverick Guru. जैसे कि कल मैंने एक वीडियो डाल के आपको बताया था कि MCC all India quota counselling बहुत जल्द स्टार्ट हो सकती है, उसका शेड्यूल आ चुका है। तो बेसिकली जो काउंसलिंग का शेड्यूल है वो क्या है और काउंसलिंग का प्रोसेस इस बार किस तरह से डिफरेंट है पिछली बार से, ये पूरा डिटेल में बात करेंगे। उससे पहले फर्स्ट टाइम अगर चैनल पर है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए जिससे मैक्सिमम कैंडिडेट्स को बेनिफिट मिल सके। दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं काउंसलिंग शेड्यूल की। तो काउंसलिंग आपका जो राउंड वन का है ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ अक्टूबर से स्टार्ट है रजिस्ट्रेशन सेकेंड नवंबर तक। उसके बाद चॉइस फिलिंग आपका twenty eighth of October, locking means जब फाइनल आप करते हैं चॉइसेस को तो वो आपका स्टार्ट होगा सेकेंड ऑफ नवंबर तक। Processing of seat allotment third of November से फोर्थ ऑफ नवंबर। रिजल्ट आपका आएगा राउंड वन का फिफ्थ ऑफ नवंबर। और इसी तरह से रिपोर्टिंग जो आप अलॉटमेंट लेटर के साथ इंस्टीट्यूट को विद प्रॉपर डॉक्यूमेंट आप रिपोर्ट करते हैं वो है सिक्स्थ ऑफ नवंबर से ट्वेल्थ नवंबर के बीच में इन फिजिकल आपको जाना पड़ेगा वहाँ पे रिपोर्ट करने के लिए। तो बेसिकली ये रहा राउंड वन का। ठीक इसी तरह से राउंड टू की जो काउंसलिंग स्टार्ट होगी, जो रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा, अगर आप राउंड वन में ऑलरेडी रजिस्टर्ड हैं तो no need to register again, वो होगा एटीन्थ ऑफ नवंबर से स्टार्ट होगा। बेसिकली ठीक उसी तरह से मॉपअप का भी आपने देखा होगा, यहाँ पे टेंथ ऑफ दिसंबर से स्टार्ट है लॉकिंग और पूरी फैसिलिटी। तो टोटल अगर मैं बात करूँ तो ये प्रोसेस चलेगा ट्वेंटी फोर्थ ऑफ दिसंबर तक, मॉपअप राउंड तक। मॉपअप राउंड बेसिकली डीम्ड और सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ के केस में होगा। ऑल इंडिया के केस में मीन्स फिफ्टीन परसेंट सीटों के लिए जो गवर्नमेंट होती है उसमें मॉपअप राउंड नहीं होता है, उसमें स्टेट का मॉपअप राउंड होता है। तो बेसिकली उसके बाद भी जो सीटें ट्रांसफ़र हो जाएंगी, जो बची रहेंगी वो L L thirty first of December twenty twenty तक सारी सीटें जो होंगी वो ट्रांसफ़र हो जाएंगी जो डीम्ड या सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ होती हैं, अगर मॉपअप के बाद भी सीटें बचती हैं तो। तो बेसिकली ये तो रहा शेड्यूल। अब बात कर लेते हैं किस तरह से इस बार होगा पूरा। तो बेसिकली इस बार एम्स और JIPMER इंक्लूड हुए हैं। तो एम्स के जो हंड्रेड परसेंट सीट्स हैं वो ओपन टू ऑल होंगे। एटीन एम्स इस बार इंक्लूड हुए। तो बेसिकली इसमें ई डब्ल्यू एस की भी सीटें टेन परसेंट हैं। तो हर सीट का अपना रिजर्वेशन है, ठीक उसी तरह से फॉलो होगा जिस तरह से नॉर्मल रिजर्वेशन होता है। तो सारे कैंडिडेट्स के लिए एलिजिबल होंगे, ओपन टू ऑल होगा। इसमें भी round one, round two, mop up और स्टे वैकेंसी राउंड होगा, ठीक उसी तरह से जिस तरह से आपको डीम्ड और सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में होता है। ये तो रहा एम्स की बात। JIPMER में भी कुछ सीटें जो हैं वो स्टेट कोटा की हैं, बाकी सारी ऑल इंडिया कोटा की हैं। जो ऑल इंडिया कोटा की सीटें हैं उसमें round one, round two, mop up, final means mop up, then stray vacancy round institute में जाके आप होगा। तो बेसिकली ये टोटल प्रोसेस हुआ एम्स और JIPMER का। इसमें भी जो रिजर्वेशन रूल है वो नॉर्मली जिस तरह से होता है वो फॉलो होगा। 15 परसेंट ऑल इंडिया कोटा की सीटें जो गवर्नमेंट कॉलेजेस होते हैं स्टेट के, उसमें कैसे होगा, उसमें केवल दो राउंड होंगे, राउंड वन, राउंड टू।
राउंड टू के बाद जो भी सीटें बचेंगी वो स्टेट को मॉपअप के लिए ट्रांसफ़र हो जाएंगी। तो बेसिकली ये तीन चीज़ें मैंने क्लियर कर दी, एम्स, JIPMER और ऑल इंडिया कोटा में किस तरह से सीटों का अलॉटमेंट होगा। इसके बाद डीम्ड और सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हो गई, ई एस I Cs हो गई, तो ई एस I Cs में भी जो ऑल इंडिया कोटा की सीटें उसमें राउंड वन राउंड टू का पूरा प्रोसेस होगा। और साथ ही साथ I P boards की भी जो सीटें हैं जो ऑलरेडी ट्रांसफ़र हैं उनके लिए भी कुछ इस तरह से हो सकता है। इसी तरह से आर्म फोर्स कॉलेजेस के लिए भी ठीक पूरा जो मेरिट होगी वो ट्रांसफ़र हो जाएगी आर्म फोर्स कॉलेजेस को। डीयू कॉलेजेस के लिए या सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ जो हैं उनके लिए भी जो टोटल काउंसलिंग होगी वो आपकी एमसीसी ही कराएगी और इसमें ऑल इंडिया कोटा 15% और state quota, DU quota, IP quota की जो सीटें होती हैं 85% वो अलग से उनकी काउंसलिंग होगी। तो बेसिकली जो एमसीसी ही कराएगा, एमसीसी ही फाइनल अलॉटमेंट आपको देगा। तो बेसिकली ये तो रहा पूरा काउंसलिंग का प्रोसेस, किस तरह से आपको सीटें अलॉट होंगी इस बार, क्योंकि स्टेट कोटा यहाँ पे एम्स में नहीं है। पहले मैं बता दे रहा हूँ, केवल all India quota open to all सीटें हैं। JIPMER में स्टेट कोटा की सीटें हैं जो पुडुचेरी डोमिसाइल कैंडिडेट्स के लिए। ये, ये मोटा-मोटा मैं आपको बताएं, और I M S B H U हो गया, ए एम यू हो गया, या बड़े-बड़े जो इंस्टीट्यूट हैं, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं, उसमें भी पूरी सीटें जो हैं वो ओपन टू ऑल हैं, मीन्स सारे कैंडिडेट्स उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो बेसिकली ये तो रहा किस तरह से इस बार इंस्टीट्यूट अपनी काउंसलिंग करेंगे। दूसरा इंपॉर्टेंट बात, फ्री एग्जिट राउंड वन, चाहे वो फिर ऑल इंडिया कोटा हो या डीम्ड कॉलेजेस हो, अगर आपने राउंड वन की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट किया, कोई इंस्टीट्यूट ज्वाइन किया, तो आप फ्री एग्जिट आसानी से कर सकते हैं। लेकिन राउंड टू में अगर आपको सीटें मिली हैं तो फ्री एग्जिट नहीं कर सकते। वहाँ पे आपको जो भी आपका सिक्योरिटी मनी होगा ten thousand in case of government और टू लाख के करीब आपका डीम्ड के केस में वो आपका जब्त हो जाएगा। ठीक इसी तरह से स्टेट कोटा में राउंड वन के केस में होगा, राउंड वन में आप फ्री एग्जिट कर सकते हैं, आसानी से कॉलेजेस को स्विच कर सकते हैं, छोड़ सकते हैं जो सीटें हों। लेकिन राउंड टू में ऐसा आप नहीं कर सकते, वहाँ पे भी आपकी पूरी सिक्योरिटी डिपॉजिट हो जाएगी। मॉपअप के केस में आप सीटें बिल्कुल नहीं छोड़ सकते। मॉपअप राउंड में अगर आपको सीटें मिल गई तो आप बिल्कुल उसको छो-, छोड़ ही नहीं सकते हैं। ठीक इसी तरह से स्टे वैकेंसी राउंड में है, स्टे वैकेंसी राउंड में अगर आपको सीटें मिली तो आप उसको छोड़ बिल्कुल नहीं सकते किसी भी केस में, वरना आपको प्रॉब्लम हो जाएगी फ्यूचर में। हो सकता है आपको नेक्स्ट एग्ज़ाम में अपीयर होने न दिया जाए। तो बेसिकली मॉपअप और स्टे वैकेंसी राउंड में बहुत ज़्यादा ध्यान से काउंसलिंग कराइए, क्योंकि जो सीटें अलॉट हो गई फिर वो आपको चेंज नहीं होगी। तो बेसिकली ये शॉर्ट में था, मैंने आपको बताया कि टोटल काउंसलिंग किस तरह से होगी इंस्टीट्यूट की। That's all, thanks, bye and take care.